आज हम आज एक न्यू रेसिपी लेकर आई हूं मैं जो हैं बड़े मज़े के खटे आलू जो बहुत ही मज़े के बनते हैं उसके लिए हमें समान चाहिए होगा धाई किलो आलू ले लिए हमने जिसे हमें नहीं बुआयल कर लिया था आज आपाव इंली ले लिए जिसके दो खुआने का जांए चाहिए जो ठीमगरो में दलता इए वह बोला इसमें दले लिया है देना नमख अब जबा शभर्ण याज़्ट वे लिए हमने हफ इसमें एक छोटा तुकडा ले लिया तो जिसके मैंने टुक्डए-टुक्रे कर लिए है कड़ी पत्टे लिया कड़ी पत्ते को हमें भून लेना है कड़ी पत्ते को हमें भून लेना है इसमें हमने जो मसाले आपको भी बतायते हैं वह सब दाल देंगे बिस्मिलायरमानी रहीम मसाले को हमें भून लेना है अच्छी तरीके से भूनियागा ये बहुत ही मज़े के बनते हैं खटे आलू इसे बना के जरूर ट्राइक किजिएगा बिस्मिलायरमानी रहीम देखें कि भून चुका है अब मसाला जैसे हमारा गुड़ पिगलेगा हम इबनी का पंस दाल बिस्मिलायरमानी रही जरूर बनाईएगा ये बहुत ही मज़े के बंदे और इस चोटी फिस्टर को भी बहुत पसंद है ही रादो अब इसको हमें भूल लेना है ये देखें माशाओलला से अभी से इसकी कितनी अच्छी शिकाल आगी है सब भी मुट्पाने पसंद करते हैं सब्सक्राइब चोटे बड़े बड़े बूड़े और सर्दी के मौसम में तो ये बहुत ही मज़े के लगते हैं सर्दी में खाने का दिल चाता है तो आप इने घर में बना लिए देखें अब हमारे आलू भून चुका है यह देखें माशालला से शकल कितनी अच्छा है इसकी इससे बनाईएगा जरूर बताईएगा कि आपको यह कैसे लगा है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें अपनी फैमली में शेयर कीजिएगा आप ये तैयार है हमारे आलू इस पर हमने जो हरी मिर्चे चोप कीवी थी वह दाल देंगे हरा धनिया दाल देंगे और एक चुटकी जर्दे का रंग दलेगा इसमें ऐसे चुड़क नहीं थोड़ा सा कलर आदे यह देखें माशालला अब हमारे आलू तयाह हो चुके है इसको दिशाओ करना है दि दिशाओ करके दिखाती हूं कि यह कैसे बने हैं हमारे चटपट चटपटे आलू तयार हैं कि मज़े के बने यह बनाईए गा और मुझे बताईएगा जरूर कि यह आपको मेरी रेसिपी कैसी लगे अलाफ हम नहीं एक न्यू रेसिपी के लेकर अब मैं हाजिर होंगे